Hello students, welcome to MOS classes. आज हम एट्थ क्लास साइंस NCERT के चैप्टर नंबर 16 Light के कीवर्ड्स को डिस्कस करेंगे और हम डायग्राम्स की मदद से आपको ये सारे कीवर्ड्स समझाएँगे ताकि आप आसानी से इन सभी कीवर्ड्स को समझ सकें। और याद रखिएगा स्टूडेंट्स कि इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने अपनी सभी वीडियोस के लिंक दिए हुए हैं, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर आप हमारी सभी वीडियोस को देख सकते हैं। तो पहला कीवर्ड है angle of incidence. Angle of incidence क्या होता है? तो इसके आंसर में हम लिखेंगे the angle formed between the normal and the incident ray is called angle of incidence. इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि वो एंगल जो नॉर्मल और इंसिडेंट रे के बीच में बनता है उस एंगल को हम एंगल ऑफ इंसिडेंस कहते हैं। अब हम इस डायग्राम की मदद से समझेंगे कि एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या होता है। अब देखिए स्टूडेंट्स, ये एक सरफेस है। ये सरफेस कुछ भी हो सकता है, एक दीवार हो सकती है या एक कार्डबोर्ड हो सकता है, एक मिरर हो सकता है। और यहाँ से ये एक Light रे आई, यानी कि ये Light इस तरीके से आ रही है और यहाँ आकर ये सरफेस से टकराई और टकराने के बाद ये जो Light रे है ये इस तरीके से टकरा के वापस चली गई। तो ये जो पहली Light आई इसे हम कहते हैं इंसिडेंट रे, और ये जो इंसिडेंट रे होती है यही आकर सरफेस से टकराती है। और जिस पॉइंट पर ये इंसिडेंट रे सरफेस से टकराती है इस पॉइंट को कहते हैं पॉइंट ऑफ इंसिडेंस। और यहाँ से टकराने के बाद जब ये Light रे ऐसे वापस चली जाती है तो इस रे को कहते हैं रिफ्लेक्टेड रे, यानी कि रिफ्लेक्टेड रे वो रे होती है जो टकराने के बाद वापस चली गई। जो पहले Light की रे आई ये इंसिडेंट रे है, यहाँ पर टकराई, ये पॉइंट ऑफ इंसिडेंस है। टकराने के बाद जब ये Light वापस गई तो इसे रिफ्लेक्टेड रे कहते हैं। अब देखिए स्टूडेंट्स, ये जो पॉइंट ऑफ इंसिडेंस है यहाँ से हम एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं जो कि यहाँ 90 डिग्री का एंगल बनाता है, ठीक है। और ये जो परपेंडिकुलर यहाँ से ड्रॉ किया जाता है इसी को कहते हैं नॉर्मल। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये दो एंगल बन रहे हैं, एक तो ये वाला एंगल और एक ये वाला एंगल। अब ये जो एंगल है इसे यहाँ नाम दिया गया है एंगल आई, इसे हम एंगल ऑफ इंसिडेंस भी कहते हैं। याद रखिएगा स्टूडेंट्स कि जो एंगल ऑफ इंसिडेंस बनता है ये इंसिडेंट रे और नॉर्मल के बीच में बनता है। और ये है जो आर लिखा हुआ है, इसका मतलब है एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन, जो कि सेकंड कीवर्ड है। उसको थोड़ा सा हम यहाँ पर समझ लेते हैं कि जो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन होता है ये रिफ्लेक्टेड रे और नॉर्मल के बीच में बनता है। और ये भी याद रखिएगा कि जो नॉर्मल होता है ये एक इमेजिनरी लाइन होती है, एक काल्पनिक लाइन होती है जो हम बनाते हैं इस तरह के क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए। तो ये एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन है और ये एंगल ऑफ इंसिडेंस है। और ये जो एंगल ऑफ इंसिडेंस है ये किन दो चीजों के बीच में बना? इंसिडेंट रे के बीच में और नॉर्मल के बीच में। तो यही तो यहाँ पर हमने लिखा था, the angle formed between the normal and the incident ray is called angle of incidence, यानी कि वो एंगल जो नॉर्मल और इंसिडेंट रे के बीच में बनता है इसको हम क्या कहते हैं? Angle of incidence. इसके बाद सेकंड कीवर्ड है एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। तो इसके लिए हम यहाँ पर लिखेंगे the angle formed between the normal and the reflected ray is called angle of reflection. इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि वो एंगल जो नॉर्मल और रिफ्लेक्टेड रे के बीच में बनता है उस एंगल को हम एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन कहते हैं। जैसा कि इस डायग्राम में दिखाया गया है ये एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन है, क्योंकि ये एंगल नॉर्मल और रिफ्लेक्टेड रे के बीच में बना हुआ है। तो ये कौन सा एंगल हुआ? Angle of reflection. तो इस तरह से हमने एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन दोनों के बारे में समझ लिया है। इसके बाद थर्ड कीवर्ड है ब्लाइंड स्पॉट। ब्लाइंड स्पॉट क्या होता है? At the junction of the optic nerve and the retina there are no sensory cells, so no vision is possible at that spot. This is called blind spot. इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि वो जंक्शन, वो जगह जहां पर ऑप्टिक नर्व और रेटिना आपस में मिलते हैं, उस जगह पर सेंसरी सेल्स नहीं होते, तो वहां पर किसी तरह की कोई इमेज नहीं बनती, कोई पिक्चर नहीं बनती। तो इसी स्पॉट को, इसी जगह को ब्लाइंड स्पॉट कहा जाता है। अब हम ब्लाइंड स्पॉट को इस डायग्राम की मदद से समझते हैं। ये ह्यूमन आई का यहाँ पर स्ट्रक्चर दिखाया गया है। ये देखिए स्टूडेंट्स, ये रेटिना है जो आई में यहाँ पर आंख में पीछे की तरफ इस तरीके से होता है। ये एक स्क्रीन की तरह होता है। देखिए बताया गया है कि ये रेटिना है और इसी रेटिना के ऊपर इमेज बनती है, पिक्चर बनती है। और यहाँ पर आप देखिए कि रेटिना के साथ ही ये एक ये आपको जो नज़र आ रहा है ये ऑप्टिक नर्व है और हमारी आँख पे जो पिक्चर बनती है रेटिना के ऊपर, उस पिक्चर को, उस इमेज को ये ऑप्टिक नर्व ही ब्रेन तक पहुंचाती है और फिर हमारा ब्रेन उस इमेज को देखता है। और अब इस एरिया को देखिए, ये वाला जो एरिया है यहाँ पर ऑप्टिक नर्व और ये रेटिना आपस में कनेक्ट हो रहे हैं। ये वाला जो एरिया आता है ये ब्लाइंड स्पॉट कहलाता है। यहाँ पर सेंसरी सेल्स नहीं होते और यहाँ पर किसी तरह की कोई इमेज नहीं बनती, इसीलिए इसको ब्लाइंड स्पॉट कहा जाता है। इसके बाद फोर्थ कीवर्ड है ब्रेल। ब्रेल क्या होता है? Braille is a written language for the visually challenged people in which characters, और ये जो कैरेक्टर्स होते हैं लेटर्स भी हो सकते हैं और नंबर्स भी हो सकते हैं, are represented by patterns of raised dots. इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि ब्रेल किसी लैंग्वेज को लिखने का एक तरीका होता है जो कि विजुअली चैलेंज्ड पीपल के लिए ये यूज़ किया जाता है, यानी जो ब्लाइंड लोग होते हैं, जो अंधे लोग होते हैं उनके लिए। अब इसमें जो कैरेक्टर्स होते हैं, फिर चाहे वो लेटर्स हो या नंबर्स हो, वो रेस्ड डॉट्स के रूप में ऐसे इस तरीके से लिखे जाते हैं, यानी उभरे हुए डॉट्स होते हैं ये। और जो ब्लाइंड पर्सन होते हैं, जो अंधे लोग होते हैं, वो अपनी फिंगर से, अपनी उंगलियों से इन रेस्ड डॉट्स को, इन उभरे हुए कैरेक्टर्स को, फिर चाहे ये लेटर्स हों या नंबर्स हो, इनको अपनी फिंगर से टच करते हैं और उसी तरह से वो इस लैंग्वेज को पढ़ते हैं। इसके बाद अगला कीवर्ड है कोन्स। कोन्स का क्या मतलब है? Cones are the cone shaped cells in the retina of an eye which are sensitive to bright light. याद रखिएगा स्टूडेंट्स कि हमारी आँख में, हमारी आईज में रेटिना होता है और रेटिना के अंदर दो तरह के सेल्स होते हैं। एक तो रोड शेप सेल होते हैं जिनके बारे में हम इसी वीडियो में आगे पढ़ेंगे, और एक होते हैं कोन शेप सेल्स, यानी रेटिना के अंदर कोन शेप सेल होते हैं और ये जो कोन शेप सेल्स होते हैं इन्हीं को कोन्स कहा जाता है और ये ब्राइट Light के लिए सेंसिटिव होते हैं। यानी ब्राइट Light में हमारा जो विजन होता है, ब्राइट Light में जो हमारी देखने की कैपेबिलिटी है, देखने की क्षमता है, उसके लिए कोन्स ही रिस्पॉन्सिबल होते हैं। और हमारी आईज में कोन्स का एक और काम भी होता है। Cones are colour sensitive and give a sense about the colour of an object, यानी कि जो कोन्स होते हैं ये कलर सेंसिटिव होते हैं और जो हम ये डिफरेंट टाइप के कलर्स को देख पाते हैं, पहचान पाते हैं, ये भी कोन्स की वजह से ही होता है, यानी कि कोन्स हमें डिफरेंट कलर्स को देखने में मदद करता है।
इसके बाद अगला कीवर्ड है कॉर्निया। कॉर्निया क्या होता है? The front part of the eye is called cornea. इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि हमारी आँख का, हमारी आई का जो फ्रंट पार्ट होता है, सबसे आगे वाला पार्ट होता है, उसी को कॉर्निया कहते हैं। अब यहाँ पर आप देखिए, ये आप देख रहे हैं, ये ये उभरा हुआ पार्ट, ये कॉर्निया होता है जो कि हमारी आँख के बिल्कुल फ्रंट पर होता है। यहाँ मेंशन भी किया गया है cornea. Cornea is made of a transparent substance and it is bulging out. इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि जो कॉर्निया होता है ये एक ट्रांसपेरेंट सब्सटेंस का बना होता है और ये बल्जिंग आउट होता है, यानी कि उभरा हुआ होता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कॉर्निया उभरा हुआ है, बल्जिंग आउट है, और उसके साथ साथ कॉर्निया ट्रांसपेरेंट भी होता है। The light coming from an object enters the eye through cornea, यानी जब किसी चीज से, किसी ऑब्जेक्ट से Light हमारी आंख में एंटर करती है तो वो कॉर्निया से ही एंटर करती है। सबसे पहले Light कॉर्निया से ही एंटर होती है हमारी आंख में। The main function of cornea is to protect the eye. और कॉर्निया का जो मेन फंक्शन है वो है हमारी आंखों की सुरक्षा करना, हमारी आईज को प्रोटेक्ट करना। इसके बाद अगला कीवर्ड है डिफ्यूज्ड और इरेगुलर रिफ्लेक्शन। अब डिफ्यूज्ड और इरेगुलर रिफ्लेक्शन क्या होता है? When all the parallel rays reflected from a rough or irregular surface are not parallel, the reflection is known as diffused or irregular reflection. It is caused by the irregularities in the reflecting surface like that of a cardboard. अब याद रखिएगा स्टूडेंट्स कि जब भी Light किसी सरफेस से टकराती है तो सरफेस से टकरा, टकराने के बाद वो वापस जाती है, उसका रिफ्लेक्शन होता है। तो Light का जो रिफ्लेक्शन होता है वो दो तरह के रिफ्लेक्शन होते हैं। एक तो होता है रेगुलर रिफ्लेक्शन, जिसके बारे में हम इसी वीडियो में आगे पढ़ेंगे, और एक होता है इरेगुलर रिफ्लेक्शन, जिसे हम डिफ्यूज्ड रिफ्लेक्शन भी कहते हैं। तो पहले अब हम ये समझते हैं कि डिफ्यूज्ड रिफ्लेक्शन यानी कि इरेगुलर रिफ्लेक्शन क्या होता है। अब यहाँ पर इस डायग्राम को ध्यान से देखिए, ये एक सरफेस है जो कि काफी रफ है, उबड़ खाबड़ सा है, ठीक है, और ये Light की पैरेलल रेज है जिनको क्या नाम दिया गया है, incident parallel rays. Incident rays वो होती हैं जो आकर सरफेस से टकराती हैं, और इंसिडेंट पैरेलल रेज का मतलब है कि ये सभी रेज जो आकर सरफेस से टकरा रही हैं, ये देखिए आपस में पैरेलल हैं और ये सभी आकर इस रफ सरफेस से टकरा रही हैं।
अब ध्यान से देखिए स्टूडेंट्स, जब ये पैरेलल रेज आकर इस रफ सरफेस से टकराई तो टकराने के बाद ये वाली रे ऐसे चली गई रिफ्लेक्ट होकर, ये वाली रे रिफ्लेक्ट होकर ऐसे चली गई, ये वाली रे रिफ्लेक्ट होकर ऐसे गई। तो ये सभी जो पैरेलल रेज थी इस रफ सरफेस से टकराने के बाद ये पैरेलल नहीं रही। तो जब इस तरीके का रिफ्लेक्शन होता है कि जब इंसिडेंट पैरेलल रेज आकर एक रफ सरफेस से टकराती हैं और टकराने के बाद वो पैरेलल नहीं रहती बल्कि रफली इधर उधर वो रिफ्लेक्ट हो जाती हैं, तो इस तरह के रिफ्लेक्शन को हम या तो इरेगुलर रिफ्लेक्शन कहते हैं या फिर डिफ्यूज रिफ्लेक्शन कहते हैं। और इस तरह का रिफ्लेक्शन तब होता है जब सरफेस रफ होता है, जैसे कि ये सरफेस रफ था, जैसे कि कोई रफ सा उबड़ खाबड़ सा कार्डबोर्ड। अगर इस तरीके के सरफेस से इंसिडेंट पैरेलल रेस टकराएँगी तो वो रिफ्लेक्ट होने के बाद पैरेलल नहीं रहती और इसी को इरेगुलर रिफ्लेक्शन या डिफ्यूज रिफ्लेक्शन भी कहते हैं। और यही यहाँ पर हमने इस आंसर में लिखा है, when all the parallel rays reflected from a rough or irregular surface are not parallel, यानी कि जब पैरेलल रेज रफ या इरेगुलर सरफेस से टकराने के बाद पैरेलल नहीं रहती, the reflection is known as diffused और इरेगुलर रिफ्लेक्शन। तो हम ऐसे रिफ्लेक्शन को डिफ्यूज्ड रिफ्लेक्शन या इरेगुलर रिफ्लेक्शन कहते हैं। और उसके बाद हमने क्या लिखा, it is caused by the irregularities in the reflecting surface like that of a cardboard. और ये जो इरेगुलर रिफ्लेक्शन है, ये जो डिफ्यूज रिफ्लेक्शन है, ये किसकी वजह से होता है? जो सरफेस है उस सरफेस की इरेगुलरिटीज की वजह से। अगर वो सरफेस उबड़ खाबड़ है, रफ है, तो उस केस में जो रिफ्लेक्शन होगा वो इरेगुलर रिफ्लेक्शन होगा, डिफ्यूज रिफ्लेक्शन होगा, जैसा कि किसी रफ कार्डबोर्ड के साथ हो सकता है। अब इसके बाद अगला कीवर्ड है इंसिडेंट रेज। इंसिडेंट रेज के बारे में हम पहले भी आपको इस वीडियो में समझा चुके हैं। The light ray which strikes any surface is called incident ray और रे ऑफ इंसिडेंस। इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि वो Light रे जो किसी सरफेस से टकराती है उस Light रे को हम इंसिडेंट रे कहते हैं या फिर रे ऑफ इंसिडेंस भी कहते हैं। जैसे कि इस डायग्राम में आप देख सकते हैं स्टूडेंट्स, ये एक सरफेस है और यहाँ से आकर ये Light रे टकराई। किससे टकराई? इस सरफेस से इस तरीके से टकराई। तो इस रे को हम क्या कहेंगे? इंसिडेंट रे या फिर रे ऑफ इंसिडेंस, यानी कि वो Light रे जो आकर किसी सरफेस से टकराती है उस रे को हम इंसिडेंट रे कहते हैं।
इसके बाद अगला कीवर्ड है आयरिस। आयरिस क्या होता है? तो आयरिस को पहले हम इस डायग्राम की मदद से समझ लेते हैं। हमारी आंख का जो ये वाला पार्ट होता है स्टूडेंट्स, इसी को आयरिस कहा जाता है। याद रखिएगा कि हमारी आंखों का कलर वही होता है जो आयरिस का कलर होता है। जैसे हम कई बार कहते हैं कि किसी की आंखों का रंग काला है तो इसका मतलब उसका जो आयरिस है वो ब्लैक कलर का है। और अगर हम कहते हैं कि किसी की आंखों का रंग ब्राउन है तो इसका मतलब उसकी जो आइस का जो आयरिस है वो आयरिस ब्राउन कलर का है। तो जो कलर आपके आयरिस का होता है आइज में, वही कलर आपकी आंखों का कहा जाता है। और ये भी याद रखिएगा स्टूडेंट्स कि आयरिस के सेंटर में यहाँ पर ये प्यूपिल होता है, जो एक छोटा सा होल होता है आयरिस के सेंटर में, यही से Light अंदर जाती है। और जो आयरिस होता है ये प्यूपिल के साइज को कंट्रोल करता है, यानी कितनी Light अंदर जाएगी, कम Light अंदर जानी चाहिए या ज्यादा Light अंदर जानी चाहिए, ये कौन कंट्रोल करता है? आयरिस। किसको कंट्रोल करके? प्यूपिल के साइज को कंट्रोल करके। तो यहाँ पर हम लिखेंगे a dark muscular structure behind the cornea is called iris, यानी कॉर्निया के बिल्कुल पीछे एक डार्क मस्कुलर स्ट्रक्चर होता है जिसको आयरिस कहते हैं। The iris controls the size of pupil and the amount of light entering into the eye, यानी जो आयरिस होता है वो प्यूपिल के साइज को कंट्रोल करता है, जैसा कि अभी हमने आपको बताया था। और आयरिस ही कितनी Light हमारी आंखों में जानी चाहिए इसको भी कंट्रोल करता है। The colour of the iris actually indicates the colour of the eye, यानी कि जो आयरिस का कलर होता है वही हमारी आंखों का भी कलर होता है। इसके बाद अगला कीवर्ड है कैलिडोस्कोप। कैलिडोस्कोप क्या होता है? It is an optical instrument in which mirrors are placed at an angle to one another and thus able to form a number of images. इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि जो कैलिडोस्कोप होता है ये एक ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट होता है, एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट होता है जिसमें देखा जाता है। और इसमें क्या होता है कि जो मिरर्स होते हैं उनको किसी खास एंगल पर एक दूसरे के साथ रखा जाता है, जोड़ा जाता है, और इससे जो कंस्ट्रक्शन तैयार होती है, जो कैलिडोस्कोप तैयार होता है, जब आप उसके अंदर देखते हो और तो आपको अलग-अलग पैटर्न्स की इमेजेस नजर आती हैं। अब यहाँ इस डायग्राम में आप देख सकते हैं स्टूडेंट्स कि प्लेन मिरर्स को इस तरीके से एक दूसरे के साथ सेट किया गया है जिससे एक प्रिज्म बन गया है, और ये प्रिज्म इस सर्कुलर कार्ड कार्डबोर्ड ट्यूब के अंदर डाला जाता है और उसके बाद इस तरीके से एक कैलिडोस्कोप तैयार होता है जिसके अंदर यहाँ पर बैंगल्स की कुछ छोटे-छोटे टुकड़े डाले गए हैं। यहाँ पर और भी कुछ चीज़ें डाली जा सकती है, जैसे कलरफुल बैंग मार्बल्स डाले जा सकते हैं। और यहाँ पर तो आप देख ही सकते हैं कि बैंगल्स, चूड़ियों के टुकड़े डाले गए हैं। और जब आप इस तरीके से यहाँ से अंदर देखते हैं तो आपको अलग अलग डिज़ाइन नज़र आते हैं अलग अलग पैटर्न की इमेजेस नज़र आती हैं और इसी को कैलिडोस्कोप कहा जाता है। इसके बाद अगला कीवर्ड है लेटरल इन्वर्जन। लेटरल इन्वर्जन क्या होता है? याद रखिएगा स्टूडेंट्स कि जब आप किसी मिरर के सामने खड़े होते हैं और मिरर में देखते हैं तो आपकी जो राइट साइड होती है वो मिरर में जो इमेज बनती है वहाँ पर वो लेफ्ट नजर आती है, यानी कि मिरर की इमेज लेफ्ट को राइट दिखाती है और राइट को लेफ्ट दिखाती है और इसी को लेटरल इन्वर्जन कहा जाता है। अब देखिए यहाँ पर यही हमने लिखा है, when an object is placed in front of a plane mirror then the right side of object appears to become the left side of image and the left side of object appears to become the right side of image. यानी कि जब आप एक प्लेन मिरर के सामने खड़े होते हैं, प्लेन मिरर वही मिरर है जो घरों में होता है, तो आपकी जो राइट साइड होती है वो मिरर में जो इमेज बनती है वहाँ लेफ्ट नजर आती है, और जो आपकी लेफ्ट साइड होती है तो मिरर में जो इमेज बनती है वहाँ पर वो राइट साइड नजर आती है। This change of sides of an object and its mirror image is called lateral inversion. तो जो ऑब्जेक्ट है यानी कि जिसकी भी इमेज बन रही है वो ऑब्जेक्ट की साइड और जो मिरर में इमेज बनी वो वाली जो साइड है, दोनों में जो चेंज हो जाता है कि राइट का लेफ्ट नजर आता है, लेफ्ट का राइट नजर आता है, इसी को लेटरल इन्वर्जन कहते हैं। और यहाँ पर यह भी याद रखिएगा स्टूडेंट्स कि अगर आप मिरर के सामने खड़े हैं तो आप ऑब्जेक्ट हैं और ये जो इमेज बन रही है ये मिरर इमेज है। इसके बाद अगला कीवर्ड है लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन, यानी कि रिफ्लेक्शन के कुछ लॉ होते हैं जिनको हम देखेंगे। तो यहाँ पर रिफ्लेक्शन के दो लॉ होते हैं जो हम यहाँ पर देखेंगे। तो पहला लॉ होता है रिफ्लेक्शन का, the incident ray, the normal at the point of incidence and the reflected ray all lie in the same plane. यानी कि जो इंसिडेंट रे होती है और जो नॉर्मल होती है और जो रिफ्लेक्टेड रे होती है, ये सभी सेम प्लेन में होती है। अब इसका मतलब क्या है ये हम इस डायग्राम के द्वारा समझते हैं। सबसे पहले तो ये याद रखिएगा स्टूडेंट्स कि रिफ्लेक्शन का मतलब होता है टकरा के वापस आना। अब देखिए यहाँ पर इस तरह का ये स्ट्रक्चर तैयार किया गया है कि ये जो Light की रे जा रही है इस टॉर्च से, ये इंसिडेंट रे है, ये इस तरीके से गई, यहाँ इस सरफेस से टकराई, इसको पॉइंट ऑफ इंसिडेंस कहते हैं, और यहाँ से टकरा के ये जो रे है रिफ्लेक्ट हो गई, टकरा के देखिए वापस जा रही है। इसको कहते हैं रिफ्लेक्टेड रे। और ये पॉइंट ऑफ इंसिडेंस से एक ये इमेजिनरी लाइन खींची जाती है जिसको नॉर्मल कहते हैं। ये परपेंडिकुलर होती है, यानी 90 डिग्री का एंगल बनाती है। तो ये इंसिडेंट रे, ये नॉर्मल जो पॉइंट ऑफ इंसिडेंस पर बना हुआ है, और ये रिफ्लेक्टेड रे, ये एक ही प्लेन में है। इसका ये मतलब है कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमने इस पूरे रास्ते को इस तरीके से ट्रेस किया है इस पेपर के ऊपर, इस प्लेन के ऊपर। यहाँ कहीं ऐसा तो नहीं हो रहा ना कि जो Light है वो नीचे की तरफ जा रही है या बाहर ऊपर की तरफ निकल रही है, नहीं, ये एक ही प्लेन पर ये पूरा रास्ता यहाँ पर आप ट्रेस कर सकते हैं। इसीलिए कहा जाता है कि जो इंसिडेंट रे होती है, जो नॉर्मल होती है पॉइंट ऑफ इंसिडेंस पर, और जो रिफ्लेक्टेड रे होती है, ये तीनों सेम प्लेन पर होती हैं। ना ये अंदर जा रही है ना ये बाहर जा रही है। आप इसको एक प्लेन के ऊपर, एक पेपर के ऊपर इस तरीके से ड्रॉ कर सकते हैं, इसीलिए इसको सेम प्लेन पर कहा जाता है। और इसके बाद रिफ्लेक्शन का जो सेकंड रूल है, जो सेकंड लॉ है, वो है angle of incidence is always equal to angle of reflection. यानी कि जो एंगल ऑफ इंसिडेंस होता है वो हमेशा इक्वल होता है एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन के। जैसे कि इस डायग्राम में आप देख सकते हैं स्टूडेंट्स कि ये इंसिडेंट रे आई, इस सरफेस से टकराई यहाँ पर और टकरा के वापस चली गई। तो ये इंसिडेंट रे है, ये पॉइंट ऑफ इंसिडेंस है, ये नॉर्मल है और ये रिफ्लेक्टेड रे है। अब यहाँ पर देखिए नॉर्मल और इंसिडेंट रे के बीच में यहाँ पर ये एंगल बना, इसे हम कहेंगे एंगल ऑफ इंसिडेंस। और नॉर्मल और रिफ्लेक्टेड रे के बीच में ये एंगल बना, इसे हम कहेंगे एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। यानी ये आई का मतलब है एंगल ऑफ इंसिडेंस और आर का मतलब है एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। तो जो एंगल ऑफ इंसिडेंस होता है ये इक्वल होता है एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन के, और यही रिफ्लेक्शन का सेकंड लॉ है कि ये दोनों एंगल्स आपस में इक्वल होते हैं, एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन आपस में इक्वल होते हैं। इसे आप ऐसे भी याद रख सकते हैं स्टूडेंट्स कि जिस एंगल पर Light रेज आकर किसी सरफेस से टकराती हैं तो उसी एंगल पर वो रिफ्लेक्ट होती है, यानी उसी एंगल पर सरफेस से टकराने के बाद वो वापस चली जाती है। इसके बाद अगला कीवर्ड है प्यूपिल। प्यूपिल के बारे में हम पहले भी आपको समझा चुके हैं इसी वीडियो में। There is a small hole in the centre of the iris which is called the pupil. यानी कि जो आयरिस होता है इसके सेंटर में एक छोटा सा होल होता है और इसी होल को प्यूपिल कहा जाता है।
और याद रखिएगा स्टूडेंट्स कि जो Light होती है वो प्यूपिल से ही अंदर जाती है। The size of the pupil is controlled by the iris. और जो प्यूपिल का साइज होता है ये कौन कंट्रोल करता है? आयरिस कंट्रोल करता है। इसके बाद अगला कीवर्ड है रिफ्लेक्टेड रेज। रिफ्लेक्टेड रेज क्या होती है? याद रखिएगा स्टूडेंट्स कि रिफ्लेक्टेड रेज वो रेज होती हैं जो किसी सरफेस से टकराने के बाद वापस जाती है, रिफ्लेक्ट होती है। The ray of light that comes back from the surface after reflection is known as the reflected ray. यानी कि Light की वह रे जो किसी सरफेस से टकराने के बाद वापस आती है, रिफ्लेक्ट होती है, उसे रिफ्लेक्टेड रे कहा जाता है। इस डायग्राम में आप देख सकते हैं ये इंसिडेंट रे है, ये आकर टकराई सरफेस से और टकराने के बाद ये रिफ्लेक्ट हुई, वापस गई। तो ये वाली जो रे है जो टकराने के बाद रिफ्लेक्ट हो रही है, टकराने के बाद वापस जा रही है, इसी को रिफ्लेक्टेड रे कहा जाता है। इसके बाद अगला कीवर्ड है रिफ्लेक्शन। रिफ्लेक्शन क्या होता है? The process of sending back light rays which fall on the surface of an object is called reflection of light. इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि जब Light रे किसी सरफेस से टकराती है तो उसके बाद वो वापस आती है, तो किसी सरफेस से टकराने के बाद Light रेस का बाउंस बैक होना, वापस आना, इसी को रिफ्लेक्शन कहा जाता है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं सरफेस है, ये इंसिडेंट रे आई, Light रे आई, ये आकर इस सरफेस से टकराई और वापस चली गई, इसी को रिफ्लेक्शन कहा जाता है। इसके बाद अगला कीवर्ड है रेगुलर रिफ्लेक्शन। रेगुलर रिफ्लेक्शन क्या होता है? If a number of parallel rays of light goes undeviated after reflection and again remain parallel to each other, the reflection is called regular reflection. इसका यह मतलब है स्टूडेंट्स कि अगर इंसिडेंट पैरेलल रेज इस तरीके से आ रही हैं और सरफेस से टकराने के बाद भी वो डेविएट नहीं हो रही, यानी कि उसके बाद जब वो रिफ्लेक्ट होती है तब भी वो पैरेलल ही रहती है, तो इसे हम क्या कहते हैं? रेगुलर रिफ्लेक्शन। इससे पहले इसी वीडियो में हमने एक कीवर्ड देखा था इरेगुलर रिफ्लेक्शन का। उसमें क्या हो रहा था कि ये पैरेलल इंसिडेंट रेज आ रही थी, लेकिन टकराने के बाद वो पैरेलल नहीं होती है, बल्कि वो इधर उधर डेविएट हो जाती है, रिफ्लेक्ट हो जाती है। लेकिन यहाँ क्या हो रहा है, ये इंसिडेंट पैरेलल रेज आई और सरफेस से टकराने के बाद जब वो रिफ्लेक्ट हुई तब भी वो पैरेलल ही है, और इसी को रेगुलर रिफ्लेक्शन कहा जाता है।
और इसके बाद यहाँ पर हम लिखेंगे regular reflection of light occurs from smooth surfaces like that of a mirror. यानी कि जो रेगुलर रिफ्लेक्शन होता है वो स्मूथ सरफेस से होता है, जैसे कि एक मिरर से। इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि अगर ये सरफेस स्मूथ है तो जो इंसिडेंट पैरेलल रेज आएँगी और इस स्मूथ सरफेस से टकराएँगी, तो टकराने के बाद जब ये रिफ्लेक्ट होंगी तब भी ये पैरेलल ही रहेंगी। और जो रेगुलर रिफ्लेक्शन होता है ये स्मूथ सरफेस के साथ ही पॉसिबल होता है, क्योंकि इरेगुलर रिफ्लेक्शन में हमने देखा था कि जो सरफेस था वो स्मूथ नहीं था बल्कि वो ऐसे रफ था, तो वहाँ पर रेगुलर रिफ्लेक्शन नहीं हो रहा था। लेकिन यहाँ पर जो सरफेस है वो स्मूथ है, तो यहाँ पर जो रिफ्लेक्शन हो रहा है वो रेगुलर रिफ्लेक्शन है। इसके बाद अगला कीवर्ड है रेटिना। रेटिना क्या होता है? The retina is a screen on which the image is formed in the eye. यानी कि हमारी आँख में जो रेटिना होता है वो एक स्क्रीन का काम करता है जिस पर इमेज बनती है। यहाँ पर इस डायग्राम में आप देख सकते हैं स्टूडेंट्स कि आँख के पिछले हिस्से में ये देख रहे हैं आप, ये रेटिना है जो कि स्क्रीन का काम करता है और जो इमेज बनती है हमारी आँख में वो इस रेटिना के ऊपर ही बनती है। और उसके बाद हम लिखेंगे the retina is behind the eye lens at the back part of the eye. यानी जो रेटिना होता है, ये जो रेटिना है, ये हमारी आँख में जो ये आई लेंस होता है, इस लेंस के पीछे की तरफ होता है और आँख के भी पिछले हिस्से में होता है। यही यहाँ पर हमने लिखा है कि जो रेटिना होता है वो आई लेंस के पीछे होता है। देखिए आई लेंस के पीछे है और आई के पिछले पार्ट में होता है। और ये रेटिना कहाँ पर है? इस आँख के पिछले पार्ट में है। इसके बाद लास्ट कीवर्ड है रोड्स। रोड्स क्या होती है? इसी वीडियो में हमने आपको यह बताया था स्टूडेंट्स कि रेटिना के अंदर दो तरह की सेल्स होती हैं। एक होती है कोन शेप सेल, जिनको कोन्स कहते हैं, जो हम ऑलरेडी समझ चुके हैं, और एक होती है रोड की शेप वाली सेल, जिनको हम रोड्स कहते हैं। तो यहाँ पर हम लिखेंगे rods are the rod shaped cells present in the retina of an eye which are sensitive to dim light. Rods are the most important for vision in dim light. याद रखिएगा स्टूडेंट्स कि हमारे रेटिना में जो रोड्स होती हैं, जो रोड शेप सेल होती हैं, ये डिम Light के लिए सेंसिटिव होती है। यानी कि डिम Light में हमारी देखने की जो क्षमता होती है, जो देखने की कैपेबिलिटी होती है हमारी डिम Light में, कम रोशनी में, वो किस पर निर्भर करती है? रोड्स के ऊपर निर्भर करती हैं।
आई होप स्टूडेंट्स आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.